दोस्तों आज़के इस वीडियो में हम बॉलूड के मश्यूर डायरेक्टर करन जोहर के कुछ डिर्टी सिक्रेट के बारे में बताने वाले हैं जिसके बारे में शायद आपको नहीं पता होगा तो कमर की पेटी बान लीजे, आईए वीडियो शुरू करते हैं अपने डिफरेंट स्टाइल और बॉलूड वे रोमांस से भरपूर फिल्म में बनाने वाले करन जोहर ने अपनी लव वाइफ को लेकर बढ़े बड़े खुलासे किये हैं करन जोहर आमेशे आपने लव लाइफ को लेकर सुर्ख्यों में बने रहते हैं क्योंकि उन्होंने कभी भी सेक्सुल ओरियेंटेशन को छुपाने की कोशिश नहीं की आज करन जोहर पचास साल के हो चुके हैं और आज भी करन जोहर अन्मैरिड हैं करन जोहर के लव लाइफ के बारे में हम आपको कुछ ऐसे इंट्रेस्टिंग बाते बताने वाले हैं जिनने जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे करन जोहर ने हाली में खोला सा किया है कि उन्हें पहला प्यार 20 साल के उम्र में हुआ था और उस इंसान से करन ने 10 साल तक प्यार किया था करन ने कहा कि 20 साल से लेकर 30 साल तक में एक ही इंसान से प्यार करता रहा मुझे ऐसा लगा कि मेरे अंदर का इंसान मर चुका है और मुझे एहसास ही नहीं होता था कि मैं जिन्दा भी हूँ या नहीं इसके बाद करन ने कहा कि जब दूसरी बार प्यार हुआ तो वो लगबग साथ सालों तक चला था पहले मुझे जो सबसे बूरी फिलिंग लगती थी अब वही अच्छी लगने लगी थी मुझे ऐसा लगने लगा था कि मैं वापस जिन्दा हो गया हूँ आपको बता दो कि करन जोहर को भले ही दो बार सच्चा प्यार हुआ हो लेकिन इस कहानी में ट्विस्ट ये है कि दोनों बार उनका प्यार सिर्फ एक तरफा था दोनों बार सिर्फ करन ने किया था लेकिन सामने वाले को हमेशा से पता था कि वो उन्हें प्यार करते हैं तो चलिए आज हम आपको बताते हैं करन का सबसे पहला प्यार कौन था करन ने कई बार खोले आम इस बात का इजहार किया है कि उन्हें ट्विंकल खन्ना से बच्पन में ही प्यार हो गया था और ट्विंकल खन्ना के प्यार में वो दिवाने हो गयते हैं ट्विंकल को भी बता था कि करन जोहर उनसे प्यार करते हैं लेकिन ट्विंकल को हमेशा करन के प्यार को मजाक में ही लिया ट्विंकल ने तो ये भी कह दिया था कि करन मुझे प्यार सिर्फ इसलिए करता था क्योंकि स्कुल टाइम में मेरी मूझे आया करती थी करण ने तो यहां तक कहा था कि उन्हें कुछ कुछ होता है फिल्म में तीना का क्यरेक्टर field 她 को ध्यान में रखते हिवे ही लिखा था और वो चाहते हैं थे कि उस फिल्म में catching refugee three क्यरेकटर को निभायें लेकिन इस character को करने से ट्विंकल ने मना कर दिया तब सब जाकर यह रोल रानी मुखर जी के हिस्से में आया अब बात करते हैं मनिश मलहतरा और करन जोहर के रिस्ते के बारे में करन जोहर खमीशा से अपने सेक्सवल पसंद को लेकर चर्चाओं में रहे हैं और उन्होंने कई बार खुले आम इस बात का इशारा भी किया है कि उनक सुर्ख्यों में रही थी इन दोनों को कई parties और functions, events में और कई private parties में भी एक साथ spot किया जाता था हलाकि इन दोनों ने कभी भी खुल कर अपने प्यार का इजहार तो नहीं किया लेकिन हमेशा से इन दोनों की नस्दिकियों को देखते हुए इनके रिस्ते पर सवाल या निशान बने रहे हैं का जाता है कि दोनों काफे लंबे समय तक एक दूसरे के साथ serious relationship में थें लेकिन किनी private reason की वज़ा से इन दोनों का आज break up हो चुका है लेकिन फिर भी करन और मनीश मलहुतर आज बहुत अच्छे दोस्त हैं और हमेशा एक दूसरे की तारीफे करते हुए सुनाई देते हैं वहीं बॉलिवड के गलियारों में से खबरे भी काफे सुनने को मिली थी कि से धार्त मलहुतर और करन जोहर साथ relationship में रही हैं करन सिधार्त को फिल्मों में आने से पहले ही जानते हैं और जब करन माइनेमिस खान बना रहे थें तो सिधार्त उन्हें असिस्ट कर रहे थें और इन डोनों के प्यार की किस्से तभी से सुर्ख्यों में आने लगे थें लेकिन जब फिर करन जोहर ने सिधार्त मलहुतरा को अपने फिल्म स्टुडेंट आफ दी इयर से लॉंच किया तब इन खबरों ने और भी ज़्यादा तुल पकड़ लिया लेकिन खबरों की माने तो आज करन जोहर और सिधारत मलहोतरा के बीच किसी भी तलका कोई रिस्ता नहीं है अफवाय तो ये भी है कि दोनों ने एक दूसरे को काफी सालों तक डेट किया था लेकिन आज इनका वो रिस्ता तूट चुका है और आज इन दोनों के बीच सिर्फ दोस्ती का ही रिस्ता है वहीं अगर करन जोहर उनके फेवरिट बॉल्लीवड स्टार शाहरु खान के रिस्ते के बारे में बात करें तो कई अफवाय तो ये भी थी कि इन दोनों के बीच की दोस्ती सिर्फ दोस्ती नहीं बलकि प्यार से भी बढ़कर है करन जोहर का प्यार शारुक खान के लिए जग जाहिर है लेकिन करन जोहर ने अपने बायोग्राफी में इन सभी बातों को बिल्कुल गलत बताया है वहीं करन कहते हैं कि मैं शारुक खान को एड्मार करता हूँ और मैं उनका बहुत बड़ा फैन भी हूँ वहीं हम दोनों के बीच बहुत गहरी दोस्ती है उससे ज्यादा कुछ नहीं और आज के वक्त में उनके लव अफैर की बात की जाया तो वो एक विदेशी बंदे को डेट कर रहे हैं और अपने बच्चों को उनहीं के साथ रख रिस्ते में वो आगे बढ़ रहे हैं इसके लावा करन जोहर को हमेशा कंट्रोवर्सी में डालती है वो है नेपोटिजम ये नेपोटिजम को इतना काफी जादा आगे बढ़ाते हैं कि उन पर प्राउडली ये बात कह चुके हैं कि हाँ मैं आगे बढ़ाऊंगा मुझे कोई आखिर क्या कह सकता है मेरी मरजी मैं जिसको भी अपनी फिल्म में लेकर आऊं मैं स्टार किट्स के साथ ही फिल्मे करना चाहता हूँ और उनके साथ ही काम करूँगा अगर आप सभी ने बात गौर की हो तो फिल्म स्टुडेंट आफ दी एर के बाद नेपोटिजम का पूरा खेल करन जोहर ने शुरू किया क्यूकि वो स्टार किट्स वरुंधोन को लेकर आये थे आलिया भट को लेकर आये और उससे उन्हें बहुत फायदा भी मिला और इसी फायदे के वज़या से वो आगे इस काम को बढ़ाते रहें नेपोटिजम का सिर्फ यही खेल नहीं है करन जोहर का बलकि ये भी है कि वो स्टार किट्स को ज्यादा प्रिफिंस देते हैं इसके लाव उनका एक और डटी सिग्रेट सामने आया है और उनकी नफरत जो भी स्टार्स आते हैं जिसकी कोई पहचान खास नहीं होती सिर्फ उनकी अच्छी होती है करन जोहर उन सभी से नफरत करते हैं और ये तक भी कहते हैं कि मेरी उनसे नफरत करने के पीछे की वजह उनका टैलेंट होगा लेकिन उनके लुक्स अपने फिल्मों के हिसाब से अच्छे नहीं लगते हैं और अगर वो किसी आउटसैडर को ले भी लेते हैं तो उसी को लेते हैं जिस वक्त उसकी ज्यादा हाइप चल रही होती है काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में होते हैं जैसे की कार्तिक आरेन को उन्होंने लिया क्यारा अडवानी को उन्होंने लिया सिर्फ अपने फायदे के लिए करन जोहर काम करते हैं यहां तक कि जिन स्टार्स केट्स को फिल्मों में लेकर आते हैं, उन्हें वो अवार्ड फंक्शन में भी कई अवार्ड भी दिलवाते हैं, क्योंकि अवार्ड फंक्शन में जितने अवार्ड मिलते हैं, जो जीरी मेंबर बैठती हैं, अवार्ड देने वाली करन जोहर इसके मेंबर हैं और इसी वज़ा से साल 2020 में जब अनिया पांडे ने डेबु किया एक फिल्म से जिसका नाम Student of the Year 2 था जो खुद करन जोहर की फिल्म थी इसके अंदर डेबु अवार्ड अनिया पांडे को मिल गया जबकि इससे काफी अच्छा काम शिवाली का अवराय करते ही नजर आये थी अपनी पहली फिल्म के अंदर और उन्हें अवार्ड नहीं दिया गया था ऐसे में हर साल होता आया है कि करन जोहर अपने ही स्टार्ट केट्स को अवार्ड देते हैं और यही एक वज़ा है कि शुषान से राजपूत को उन्होंने इग्नोर किया अपने फिल्म ड्राइव में काम देने के बाद भी उन्हें कई फिल्मों से बैन करके रखा जो रिलिज नहीं हुई थी सिर्फ नेट्फिलिक्स पर सामने आय थी और शुषान को आउट्साइडर के तोर पर खमीशा से ही हरिस्ट किया गया था तो दोस्तों करन जोहर का आउट्साइडर के लिए ये ऐसा बिहेव क्या सच में सही है आपके क्या रहा है कॉमेंट कर जिरू बताएए आज इस वीडियो में बस इतना है